मैं आभारी हूँ एंसी मैनेजमेंट का जिन्हों ने इतने सुन्दर से और जूम आईडी में आनलाइन मीटिंग में हमारे जैसे लोगों को बोलने का मौका दिया तो हम चाहेंगे सब लोग इनके लिए एक बार धन्यवाद देज़ां मेरी तरफ से भी धन्यवाद दन्यवाद इस गैशनिस में आने से पहले मेरी आवाज साफ आ रही है इस गैशनिस से आने से पहले मैं शिछित वेरोजगार था और मैं आपको बताय दे रहा हूं कुछ अ मैं एक मजदूर का बेटा हूं और मेरे पिताजी मजदूर थे, मैं उनके साथ में मजदूरी करने जाता हु, मैं बड़ा आदमी बनना चाहता था, तो मैं किसी एकाम की तलास करता हु, लेकिन कोई काम आपको ऐसा नहीं हो, दीरे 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 चलते चलते मैं गाउं करहने व जानते हैं क्योंकि जहां पर हमारा अफिस है टी आंसी का वहां मैंने काफी दिन तक काम किया और सबसे बड़ी बात है कि जिस काम को करने में लोगों को सरम आती है लोग परिशान होते हैं जिस काम को करते नहीं है जहां हमारा TNC का आफिस है, उसी के ठीक सार ने एक मकान है, 213 एनवला के दोई नगर, वहाँ पर मैंने 7 साल जो है, 7 साल जाडू, पोच्छा, बरतन, सारे कार जो है, यहाँ तक ही खाना भी बनाया, और केवल खाने बनाया, दोस्तों, लागडाउन चलना आए, लागडाउ में जब एक बार हम हिकानपूर में रहके, जैसे लोग यहाँ से ब्लागडाउन के समय काथी मजदूर लोग जा रहें, भाग रहें, तो हमको भी एक आउसर ऐसा आया था, कि जब एक बार दंगा हुआ था, जब मस्जिद तूटी थी, तो वहाँ पर कर्फू लगा था, त आत दिन तक हमने खाना खाया था, तो इसलिए उस वहीं पर डिशाइट किया था, कि कभी भी ऐसा मौका आ जाए, तो ऐसा समय हमको ना देखना पड़ है, और इसलिए हम लोग बड़े काम की कलास में तो दोस्तों, अगर आप सोंच सकते हो, बड़ा सोंच सकते हो, तो बड होती होती है, कि सपने पूरे होते नजर नहीं आते होते होते हैं, हमारे भाई लगते हैं, घेमंत जी हमारा छोटा भाई है, काफी दिन आता था हो, कहता था था भाईया, ये काम कर लो, ये काम कर लो, क्योंकि बहुत सारी networking कंपनी हमने की थी हार network में हम फेल हुए, और हम खाली थी, कि जिंदिगी में आज के बाद networking हमको करनी ही नहीं, वो दीरे-दीरे आते रहे, बोले भाईया, हमको ID दे दो, हमने ID दे दी, और इसके बाद दीरे-दीरे क्या हुआ, तीन-चार मेने बाद उसने प्लान दिखाया, तो हम उसके प्लान से संतुष्ट है, लेक किस्ता बला हो जाएगा, तो यहीं चीजे हम सारे distributor के दिमाग में रहे हैं, कि हम दूसरे के लिए काम करते हैं, थोड़े दिन के बाद क्या हुआ, कि इस बिजनिस को हम अपने लिए करने लगे, जब वो सफल होने लगा, तो अपने लिए करने लगे, और धीरे-धीरे तक यहां तक हम करने लगे, और इसके बाद जब मैंने चालू किया, तो जब बिजनिस की सुरुआत की, तो हम जब इस बिजनिस की सुरुआत की, तो हम लोगों के पास जाते थे, जब बड़े लोगों के पास जाते थे, तो जब बड़े लोगों के पास जाते थे, तो कहते थ यह संधिन कि काम चोटी के बोत करो चोटे लोगों से बात करो तो कहते थे जोटे लोग का मेई हमारे स्टेंदर यह संधा हीने और और ऑर पाँक फूरी जंदी कि आर मझ्नुली यह टॉट सुपने पूरी से यह तो डिसव्थ पाम करने जिस से रंचेपन. नौकि बाड़ी सब्सक्राइब करके कोई बड़ा अदमी नहीं सब्सक्राइब, जिन्दगी केमने काट रहे जिन्दगी नहीं रहे, मैंने रिचाइड किया था कि हमको जिन्दगी काटना नहीं हमको जीना है। क्योंकि हम लोग जिस lower middle class से ब्लांग करते हैं तो आज सब चोटे लोग होते हैं और चोटे लोगों के अंदर एक बहुत अच्छी आदत होती है। सबसे ज्यादा ग्यान हिंदूस्तान में अगर सबसे ज्यादा ग्यान ही भोग हैं तो जो सबसे छोटे लोगों के पास सबसे ज्यादा ग्यान है। सबसे अच्छी आदत होती है हम लोगों के अंदर कि हम लोगों एक तो कोई चीज जानते नहीं, दूसरी चीज मानते नहीं और तीसरी चीज कहते हैं ऐसा, वही नहीं सकता। जिसको सब कुछ पता है, सब से ज़्यादा वही लापता है। दोस्तों, और हमने देखा है आज कल, कि जितना हुसियार आदमी है, उतने ज़्यादा परिशान है। जिसको सब कुछ पता है, सब से ज़्यादा वही लापता है। और जितना पढ़ा लिखा आदमी है, वो हर ब प्रिजनिस की सुरुवात हमने चालू की और दीरे दीरे सुरुवात करते रहे करते रहे और इस्टार सिक्स दीरे-दीरे हमारे चोटे भाई ने किसी तरह करा दिया एक दिन चोटे भाई ने क्या किया क्योंकि भाई छोटा था तो उसकी बात मानता नहीं था तो उन्होंने आर्जुन शींगर घुड़र लाइं ने उमारे जो गुरु भी है और जो महागुरू है के पांडे साथ उन से मिलवाया और उन से मिलवाने के बाद उन्होंने अमको एतनी मोटिवेक्ट किया हमने अर्जुन सर से बात कि वही एक है पांडे सर से बात की दोनों लोगों एक अरजुन सर एके पांडे जी की तारीब कर रहे थे, एके पांडे जी तारीब कर रहे थे, तो हम सोचे दोनों लोग बहुत बड़े लिए रहां को दुनिया कोई ग्यान नहीं था, तो इनकी बात समय में आ गई, और एके पांडे सर ने ए चीज कही थी, कि जिस बेक्ति में अपलाइन को, अगर अपलाइन से प्लान देखवाएगा, फालो अप करवाएगा, मीटिंग करवाएगा, और प्रोड़क का डिमोस्टेशन करवाएगा, वो बेक्ति जादा दिन तक इस बिजिनिस में दुख नहीं पाएगा, क्योंकि उसके सफलता के चा अजुन सर्जी ने बताई, तो दोनों चीजों की जब विलान हुआ, जब दोनों चीजे मैच हो गई, तो मैंने अपनी अपलाइन से नमस्ते कर लिया, और मैंने सीधे अपने भाई से बोला, जो मेरे डारेक्ट अपलाइन है मन जी, हमने किता, आज के बास आपको मेरी टी होगा, तो मेरी आप मदद करिए और उस दिन से मैंने काम करना चालू किया, और जब उस दिन से काम करना चालू कर दिया, तो दोस्तों मुस्की जीवत का पहाँ ठूटने लगा, क्योंकि हम जाते सबसे पहले जब बिजनिस में होते हैं, तो जाते किसके बास है, अपने ना अपनी बात भताते, क्लान भी देने लेते, और जम दुख्वारा जाते थे, और लोग बोलते नहीं थे, वह तो अव घर में रहते हुए, बोल देते थे, हम घर में नहीं, याहाँ तक च्छास लोग ऐसे थे, इनके घर में मैं जाता था, तो घर में मोटर साइकिल खड़ी तो हैं नहीं नहीं आपने देखा कि हैं वह घर के अंदर गया है लेकिन नहीं नहीं उनकी मैडम निके लेखे लिग के डूसरे एक आवाज में जो आधमी या जाता हो जाते हैं तो इस तरह से सबसे बड़ी बात है इस सिच्फम को इसले करना चाहिए कि आदमी की प merging कि पहचान हो जाती है और हम ब्沒事 पहचान मत चले लाती है कि हम इस ले कितने गहरे-पानी में इसम् अधाल की करेंभानिच लेकर नेटवरकिंगने metलों इतनी चोटी चीज नहीं आप कि नेटवरकिंग को लूगं तील गारी समय तैघिजे कंना तो इस पर पहले चाल था तो उसको घर के बाहर रगर , थै। ۔ और सुखते हैं कि आसा नहीं कि हमको चुलेगा तो कहीं कए सन Tamaki हमारे भी हो जाए इसके भी हो जाए लेकिन उनकी गडर फें कि नेटवरके दो कि भीमारी नहीं है नेटवरक्ण कि राज्याहँ का बैक्रा hvis एक। कि लोकों को नेट वर्क परिबासा नहीं पता है नेट प्लस वर्क बराबर होता है आप किंग राजा होता है किया होता है राजा कर सकता है कि वाई चीडी सारी चीडी हासिल और जो सपने नहीं देखता व क्योंकि जक काम क्या तो सारे हालात करें पैसा मिलता नहीं है तो सब लोग भी परेशान हो जाते हैं क्योंकि जो लोग आते हैं तो ज्यादर कर सोकते हैं कि चार दिन काम किया, पैसा मिल जाए, फंदर दिन काम किया, तो पैसा मिल जाए, एक महिने काम किया, पैसा मिल जाए, दो महिने काम करे, पैसा मिल जाए, चार महिने काम करे, पैसा मिल जाए, इस तरह से आप पैसा नहीं मिलता है, यह हम लोग कोई दियारी मजदूरों वाला का सबी हम त्वेरांब यह और राजा बने में थोड़ा टाइम लगता है यो की दर्फित उच्छी ए जो पाष्टित सोंचता है जो जिन्दी में कुछ करना चाहता है उसी का अफ्मान होता है जिसका अफ्मान होता है उसी कर एक इस तरह लोग अपोर होता युँकि जब मैं एक काम करता करता था तो छोंते wrestling Rise सकते हैं । और है कानभर में साथ साल तक हुआ सारे काम को करते हैं बेडियों को इस वी वह रहे हालात बिल्कुल बेकार होग dependent गरीब आपका बेटा हूँ, इसमें मेरा कोई नहीं है और मैने यह तैक लिया था कि मैं गरीब आपका बेटा हूँ, गरीब पैदा हूँ, गरीब लोगों के मीच में रहता हूँ, ये मेरी सुच है करें लेकिन जो मेरे बच्चे कहीं पर जाएं तो यह न कहें कि मेरा बाप गरीब है उस काम को साबित करने के लिए उस बात को सिद्ध करने के लिए मैं जो है यह रास्ता चलता रहा है यहां तक कि बहुत सारे अफ्मान हो इस तरह से से अफमाने कुछ पूंचे नहीं लेकिसका अफमान में जितना बड़ा दिसका अफमान होगा जितनी बड़ी समच्या होगी उतनी बड़ी सफलता मिलेगी कि हो गए हालात सब विपरीत क्या तुमको बताएं वक्त दे रहा था मात ये बात क्या तुमको बताएं कच्च मिपी की तरह शंबंध सब छितरा गए पूंचते थे सब हमारी बात क्या उनको बताएं आज कितने ज्वाइं हुए कितने पैसे मिले ये सब लोग पूंचते थे मजाग बनाते थे और इतना अंदर से कश्ट होता था तो मैं बिल्कुल उसको बरदास्ट कर जाता था और मैंने अपने सपनों को तोड़ने का दिकार दूसरे को नहीं दिया आपके कहने से ये सपने मेरे कम नहीं होंगे और दोस्तों लोगों को बता दो मैं चिला चिला के बताता था कि पांच साल के बाद मेरे पांसकार होगी पांच साल के बाद मेरे मतान होगा पांच साल के बाद मेरे बच्चे स्कूल में पढ़ेंगे पांच साल में हमारा अच्छा एंद्डर्म, चीज़ बताएं, पूरी हो नहीं पा रहे थी, तो लोगों ने मजाग बनाया,akteोंकि में मजाग इस तरह बनते हैं, उनकी भी गलती नहीं थी, लोग मजाग भी बनाते थे, तो उनका भी कोई डोल इस्ले नहीं था, कि उमको पते नहीं था, जैसे समाध में क्या कहते हैं, टेशी जगे लोग रहते हैं, उसी तरह जो है, उसी तरह सब्काम हो जाता है। जैसे मैं आपको एक बात बताओं कि एक शमय क्या था कि हमारे देश के पदान मंत्री मानी श्री अटल भी आरी बाच पेजी बगे थे तो अमेरिका देश हो इसे भी पावर्फुल है हमेशा सर्च किया करता था तो जब सर्च किया करता था तो क्या हुआ कि अमेरिका ने एक बार नुमाइश बुलाई केकड़ों की नुमाइश बुलाई और पूरे दुनिया से दो दो सो केकड़े मंगवा है और एक केकड़े की कीमत एक करोण रुपए रखी थी और सारे देशों को केकड़ों के पेमें पाकिस्तान तो यह सब पैक होके गए क्योंकि दो करोड का एक करोड का एक केकड़ा था दो सो केकड़े तो कीमत भी काची और हमारे इंडिया के जानुवर में चारा बर जाता है जानुवर का तो जब मेंडिया के लगी थी तो वहां सबसे देखा जो वहां के राश्पती ते और कहा कि देखिए यह किस देख का केकड़ा इसको या पर लाइए तो देखाया में इंडिया लिखा उन्होंने क्या कि तुरंट अपने पीएस से कहा कि इंडिया फोन मिलाई ये और वहां के पदान मंत्री को ये नहीं मालूम है कि एक करोण का एक केकड़ा है और इंडिया से आते आते अमेरिका तक कितने केकड़े निकल गए होंगे इसाद उनका अंदाजा नहीं है तो जो व कितने केकड़े निकल गए होंगे और एडवांस में हमने आपको पेमेंट भेज दिया था और आपने इसका भी ख्या लें किया कोई बात नहीं है आप हमारे केकड़े किनवा दीजिए अगर 200 में से अगर एक भी केकड़ा का मो हम पूरा पेमेंट आपको वापस कर देंगे वहां से आवाजें इतना कांफिडेंट लातिजिए ने कहा कि आप गिनवा लीजिए एक भी केकड़ा कमो तो पूरा पेमेंट आपको वापस अब क्या हुआ सबसे पहले अमेरिका में इंडिया के केकड़े गिनवाए गए गए तो पूरे निकले 200 के 200 फिर दुबारा गिन तो निकले 200 के दोस्तों अब अमेरिका से इंडिया में फोन नहीं आया तब बाजपे जी ने फोन किया अमेरिका में और कहा हलो मानी राश्पती जी क्या हाल है सर आपने वो हमारे देश के केकड़े गिरुआ जिये तो वहां के माहोदे राश्पती जी की आवाज बिल्कु घ अंडिया से अमेरिका तक आ गये और एक भी केकड़ नहीं निकला अइसा क्या है तो मान्म राश्पती साहब यह प्लाजने केकड़े हैं कहने मतलब कैने हिंदूस्तानी केकड़े हैं तो हां के राश्पती मुधन पुंक्षा मतलब कहने यहां जब कोई छोटा गी उठता ह तो बदलवाला टांग वसा लेता है जब आगे पीछे से कोई उखने कोसिस करता है तो इस आपस में टांग वसा लेते हैं, कि आप उपर निकल के न जाओ यहीं बने रहो कहीं अगे न निकल जाना तो इस तरह से हमारे जो मिडिल क्लास के लोग हैं इस सब आपस में एक तरह तो प्यास बढ़ी कर दे क्योंकि दोस्तों है हिंदुस्तानी केकड़ें इसी तरह सब को मिलेंगे जितने भी हमारे बाइट यांस कर रहे तो इनको सब इन से सावधान रहने की जवरत नहीं है और अगर इनसे आप डर गए तो आपको वहीं नीचे अपने पास बैठा ले रह अब दोस्तों क्या हुआ दीरे तो होता है जब हम सवधान हो गए और इन केकड़ों से निकलने के बाद जब उपर काम करना चालू किया और काम करना चालू किया तो बहुत अच्छे चलू में लच्छपों में जाता पड़ा लिखा नहीं हो मुझकों इंग्लिस तो वाती हिंदी में भी मैं फस्ता हूं अगर कहीं गल्ती हो जाए तो माप कर दीजिए कि मेरे भाव समझिएगा और सब्दों पर जाएएगा जब अपने काम करना चालू किया जब लोगों से बात की तो लोगों ने कहा कि आपका स्टेंडर होना चाहिए आपके पासकार होना चाहि तो मेरे दिमाग में आगया कि काम तो पढ़े लिए लोगों का है बड़े लोगों का है लेकिन मैंने एक किताब पढ़ी थी बड़ी शोंच का बड़ा जादू क्योंकि हमारी जो अप्लाइन है एक पांडे साब ने और अर्जुन सिंजी ने ने कहात गंगर रांधी आप बड़ी सोंच का बड़ा जादू पढ़िए उन्होंते तीन किताब की थी तेन किताबे रहता पढ़ें एक पढ़ेंगे तो थीन किताबों से आप ड्रोंज लाइन चले जाएंगे आपकी समस्या का समधान हो जाएगा सबसे पहले अनुको किताब रेक्मेंट थी बड़ी जो वेक्ति इन तीन किताबों को पढ़ लेगा और इन किताबों की लिखी हुई बात का अनुसरण कर लेगा तो एक साल के अंदर वो वेक्ति पक्का ब्रोंज लाइन पहुच जाएगा और मैंने तीनों किताबों के पढ़ने के बाद फीक जो है छे महीने तो मेरे ऐसे निकल गए थे फीक 11 महीने बाद मैं इन अपने गुरू और महागुरू की करफा से ब्रोंज लाइन हो गया क्योंकि उन्होंने इतने कमेंट में से बताया था कि जो बैक्ति यह तीन किताबें पढ़ने और तीन किताबों का पालद कर लेगा इक शाल के अंदर पकका ब्रोंज लाइन पहुच जाएगा और मैंने अपनी एक्तिव अप्लाइन का कहना माना और ग्यारा मैने में ब्रोण्ज लाइन पहुंच गया। लेकिन किताबों में सब कुछ है जो हमारी सोच बदले टो हम जीने का ढंग नहीं मतंद पाएंगे और सारी चीजें किताबों में तो हमारे एक्एन सब किताबें की और अग्नि की कुरान किकताब इतनी वह जब की है और आज मी कुडान अगर मैं एक किताब पढ़ चुकार दूसरी किताब पढ़ अब मुझको पता पता है जिए दिन में दोनों किताब पढ़ लोगा और एक साल केंडर में गोड़ लाइन फकता हो जाओंगा क्योंकि मुझको अपने सपनों पर भरोसा है तो तो प्रवावना को कोई रोख नहीं सकता है और भावना है आपकी जब भी विचार आपके जब भी पेज़ोंगे जब आप इन किताबों को अपलाइन दोरा बताएं गें किताबों को पढ़ेंगे किस जात के किस डर्म के चोटे है अमीर घरीब है आपको दिखता है नहीं दिखता है काले है और ऑदमी क कज ढेले है वी पतले अगर आगारत्माइब और दोनों बड़े आग्याकारी है जब दी आम कोई काम करने की स्टें काम करने कोसिस करते हैं निगेटिव सुपर वाइजर अक्रोड़ व्यक्षान करें करना बंद करते हैं अगर ऐसा कि ऐसा ना हुआ तो इन्होंने काम ऐसा कर लें हम फस गए तो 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 लेकिन यो कि हमारे जो एक्टीब अप्लाइन है लेकिन हम लोग अटाने की कोशिश कर रहे किन परंतु लेकिन अस्फलता की वीमारी और बिलकुल सीधा सीधा सवाल एक चीज और बताई हमारे अप्लाइन है कि जिसको एक गंटे का प्लाम दिखाओगे आपके पाधि जट नहीं आए इस लो बढ़ते रहो योग सभी करते रहो योगाही एकाम से अगे बढ़ने लगए क्योंकि इस काम में कुछ ही नहीं कि वुक्राइब ने तो और आप दो शाधन व तन गारी बंगला मकानखोन लेपटाप कार ओपोर्ट पेंट उच्छोने की ज़ुरत नहीं कि अगर और कि अनी करने के हैं लिए हमेर ने की पर सकते हैं तो इन किसमें लोग बनते हैं इसा है जितने भी उट हुडते है डाक्टर बनना है तो बायो पढ़ना एंजीवियर बनना है तो मैद पढ़ना टीचर बनना है तो ये सब के अलग अलग बैदान के लोग जो कुछ बनना चाहते हैं तो बाइच च्वाइस बनते हैं लेकिन राजा बनने के लिए अमीर बनने के लिए किसी योगता और डिगरी की ज़Scott नहीं होती है अमीर बने के लिए क difация सब में देखने की ज़्गूरद होती है और राजा हमेशा वड्य और चांस बनता है तो जितने लोगों को भी ये Piance विज्निस मिला है ये दोस्तो शब को बाई चांस मिला है by choice को ही नहीं आया है क्योंकि किसी नहीं एक सी फठाई की है कि हम धोगे पडाई करके टीजानेंगे बनना चाहते हैं ली जीन्ड़गी देखी है। किसी में किसी को देख के यह मोटिवेक हुए है कि हम यह बनना चाहते हैं किस लिए लोग बनना चाहते हैं लेकिन दोस्तों यहां के किसी ने गोर्ड लाइन की जिन्दगी देखी है यहां के किसी डिरेक्टर की जिन्दगी देखी है यहां के किसी एक्षडी की जिन्दगी द डिरेक्टर, SD और गोर्ड लाइन, स्टार गोर्ड लाइन बनना चाहेगा, तो हमको लोगों के यहां के लोगों की जिन्दगी दिखाने की ज़ुरत है, और सबसे बड़ी बात क्या है, मैं आपको दोस्तों बताओ, कि इस बिजनिस में कोई काम करने की ज़ुरत नहीं है, उस हम पैदा हुए हुम लोगों के जोना आते नहीं है, किस्के लोग जो सुबह मंजन नहीं करते हैं, कितुछ बन के मंजन कर्णे के लिए हमको नहीं मैंकरम के ज़ुरत हैं, कितने लोग जो अथ हैं। लगाने के लिए लेने की ज़ुरत नहीं है और यही काम करना है आज तक साबून बंजन तेल जितनी भी चीज़ें ला रहे थे आज तक उस दुकाना पें हमको कुछ नहीं दिया है हमको केवल अपनी दुकान बदल लेनी है और उस दुकान को बदल लेने के बाद हमारी दुकान में जो चीज़ें मिलती है अपनी दुकान की शेखे उंपो प्रियोग से लगना है और जब अच्छी लगे दोही लोग को चर्चा पर देना जाकर को दुकान बदल लेकिन फोबाल हमें और घर रश्दी सब्सक्राइब करने लगे और अच्छी लगे तो लोग उसे चर्चा करने लगेंगे तो हमारा पर्चा बन जाएगा उस पर्चा से हमारा खर्चा चल जाएगा सब्सक्राइब कर सकते हैं इसलिए दोस्तों पांच मिनट का प्लान है और यह सब लोगों को जो बता दीजे तो हम कहां से कहां हो सकते हैं सबसे बड़ी चीश है कि जब लोग बताते हैं बीजी है जो ज्यादा विजी है ऐसी को काम सबसे ज्यादाएगी करने लगे तो आट परसेंट को जो है क्या कहते हैं और पैसा मिलता है इसमें गाड़ी बंगला मकाम विदेश की आता है इतना सीधा सा काम है इतना सीधा सा काम है लेकिन लोगों को मजबूरी है उनकी बात इसले जायज है कि रात दिन में इनत करते हैं तब 10-20,000 की नवकरी मिलती है सब्सक्राइब करने के बाद और एंबीडियस करने के बाद पची तीस साल जब पढ़ाई करते तो एक डेड़ लाग की नवकरी मिलती है और या बात होती है सपनों की तो कैसे समझ में आज जाएगी साट्वेर और हाडवेर दोनों काम करना बंद कर देते हैं अगर हम 50 लाग लेकिन 40,000 रुपय लगा के चाल लाग रुपय में इन्या की बात कमाएं 40,000 रुपय में कामाने वियाक बात ही तो समझ में नहीं आता है तो इसलिए कहते हैं स़च बड़गियर जीने का धंग बड जायएगा सफन लोग कोई अलग काम नहीं करते हैं अलग धंग से करते हैं तो दोस्तों मैं यह ही कहना ठाहता हूं कि हरा नाया काम कोई यहां करने की ज़ुरह नहीं है और पुराने काम को करते हैं अगर हम अपनी इस दुकान से बदलके इस दुकान का सामाने उच करते हैं तो हम अच्छी चिंद्गी जी सकते हैं अच्छे मकान के मालिक हो सकते हैं अच्छी गारी के मालिक हो सकते हैं सरी से फिट हो सकते अब दोस्तों मैं क्या कहता हूँ कि मैं एक चीज पताना चाहता हूँ कि एक समय की कहानी है कि जैसे हम दोक सब मंदिर और मश्ची société जाते हैं कि जब मंदिर जाते है और फूल लेकि मूर्टी में पथर लगा था और मूर्टी वाले पत्थर जो लगा था तो दोनों आपस व Ada आप कर लें वर कि बाए चीज बताईए जब मंदिर बंद हो घया तो आपस भी पत्थर में भी पफ्र और जिस खणान से तू निकला उसके दांसमें भी निकला हो छोच दुकंदार आपको लाया था वही दुकंदार मुझे को भी लाया हजारों लोग रखके मेरी च्छय पर चाहते हैं और आप prawn माला चाहते हैं है कि जमीन वाले पथर में मूति वाले पथर को मेरा कहने का टात्बर है यह जो हम ञय कराते हैं हमारी आईडी जो है प्यांस में आईडीиваем राजिए उसी बगार पैसे सा लोग स्टार गोल्डलाइन आइडी से 90% लोग फेल हैं क्यों हमारी अप्लाइन एक सूत्र बताया सफलता का मैं आपको अभी बताऊगा हैंडेट परसेंट जो सूत्र का पालन करेगा कोई बेक्ति जिंदगी में फेल नहीं हो सकता है का बथा है कि पालने मुर्तिवाले पत्थर दे कोशला अवरी जहां से बहरा है वहां समय आहिए जिस दुकंदार ने तुमको बेचा हो दुकंदार विजके बीच चित्रकार ने तुछ को यहां लगा यह आओ चित्रकार आपके उपर चेनी अथावी चला रहा था तो चिला रहा था, तो दर्द को बरदास्त नहीं कर पा रहा था, मेरा मतलब जब अप्लाइन किसी बैक को बताता है, कोई चीज बताता है, तो लोग उसको बोज समझते हैं, तो कि हमको तार्चर कर रहा है, परिशान कर रहा है, सब कुछ कर रहा है, लेकिन तार्चर और परि तो तुझको लगा कि मेरे उपर दबाओ डालना है तो जब तुझको नहीं आना था तुझको वहीं पर छोड़ दिया तो तुझको रही चित्रकार जब मेरे उपर चीनिया थोड़ी चला रहा था कि कर दो करते हैं कि अगर यह पार समस्या को पुचल दिया तो तो परमानेंट समस्या का सबूश्यन आटको निकल लाएगा. मुटी वाले पत्थन ने जवाब दिया, जब चितरतार मेरे उपर छीनिया था, तो मैं भी चिला रहा था. मैं भी बरदास्त नहीं कर पा रहा था. लेकिन मैंने बरदास्त किया. कितनी देर बरदास्त किया, जब तर मुझको मुटी का रूप या मुटी का आखार नहीं मिल गया. और जिस जैसे मुझको मुटी का रूप और मुटी का आखार मिला, मुझको लाकर या इस्थापित कर दिया गया. अब दो अस जिन्दी बर तेरी छाती पर रखे लोग आएंगे और एब मेरे उपर जिन्दी बर खुरमाला चड़ाएंगे। मेरा कहने का थाथ पर है कि अगर आपने अप्लाइन की बाते एक्टिव अप्लाइन की बाते हैं अगर आपने दो साल से पांक साल के बीच उमाल लिया तो आप किसी राजा से आपकी जिन्दगी कम नहीं होगी और ना जाने और आपकी पहचान पूरे वर्टर लेविल के होग अपनी एक्टिव अप्लाइन की बात माल दी तो इसलिए जो है एक्टिव अप्लाइन की बात क्योंकि बगैर क्योंकि आज कल क्या है कि हम लोग अप्लाइन को क्या करते हैं गली-गली में खेला में देश से मूम भली की तरह अप्लाइन को बेशते हैं अप्लाइन हमारा प कुछ अप्लाइन कर देगा तो आप क्या करोगी तो सब कुछ अप्लाइन कर दे और जो अप्लाइन नहीं करता तो लोग कहते हैं अप्लाइन से प्लानिंग कराईए जैसे मकान बनता है तो अप्लाइन से केवल मकान की ड्राइंग मकान का नक्षा बनवाईए और बाकी काम आ आफ-लायन क morally की तरह नहला है कि बैच्ट अब लाइन को मु웁ण्हकली की तरह नया बेचिए अपलाइन की नामあー कि लोग नाम nals a दर मिछफल हो जाते हैं फो जिसके लाइन को लिये लिए करते हैं उनका सखल होते हैं लेकि-Calm बढ़ता है और मेरी बात अगर बुरी लग रही हो तो मैं इतना जानना चाहता हूं कि आप लोगों के अंदर ऐसी कोई काबिलियत नहीं है जो देश के प्रभाव साली बैपी नहीं बन सकते हो बन सकते हो अब मैं आपको बताने जा रहा हूं कि हमारी एप लाइन में सफंसा क क्या बता है बस एक मैं कहता हूं कि लेहरों के डर से नौका पार नहीं होती अकोसिस करने वालों की कभी हार नहीं होती लेहरों के डर से नौका पार नहीं होती अकोसिस करने वालों की कभी हार नहीं होती जिस तरह है चीटी जब दाना लेकर चड़ती है दीवारों पर और चड़ती है दीवारों पर सौबार फिशलती है लेकिन मन का विश्वास रगों को साह सुभरता है और गिरकर चड़ना चड़कर गिरना नहीं उसे अखरता है क्यों नहीं करता है आखिर उसकी महनत बेकार नहीं होती अपोसिस करने वालों की कभी आर नहीं होती जुब किया सिंद में गोता खोर लगाता है लेकिन फिर भी खाली हात लोट आता है मिलते न सहज मोती है गहरे पानी में बढ़ता दूला उसी है रानी अखिर मुठी खाली उसकी इसकी प्यांस का प्लान दखाने वाले आखिर मुठी खाली उसकी हर बार नहीं होती अपोसिस करने वालों की कभी आर नहीं होती और और हमारे गुरु जी ने, जो हमारे गुरु एरजुन सिंग जी और वहा गुरु एके पांडे जी है, उन्होंने एक चीज़ और सिखा लिए, असफलता एक चुनावती है, तुम इससे अभी सोईकार करो, क्या कमी रे गई है तुम में, देखो और सुधार करो, जब तक न अखल हो जाओ, नींद चैन का त्याग करो, और संघर सुन का मैदान छोड़ कर, कभी न पीछे भागो, क्योंकि कुछ की ये बिना, कुछ की ये बिना, जै जैकार नहीं होती, अकोशिस करने वालों की कभी आर नहीं होती, एक चीज़ और सिखाई है, इस कर्म भूम की दुनिया में, इस कर्म भूम की दुनिया में स्रम सभी को करना होगा, उपर वाले ने दी हैं सब को लखी रे, लेकिन रंग तुमें करना होगा, ये जैकार अब जिसको लिखना चाहें तो लिख सकते हैं, वैसे मैं आपको सिखा नहीं रहा हूँ, क्योंकि मैं ज्यादा पढ़ा लिखा नहीं हो, मैं खुदे सीखता हूँ, जो मैंने सिखा बता रहा हूँ, क्योंकि मैं किसी को सिखा नहीं सकता, क्योंकि सारे लोग बिजनिस पार्टनर हैं, हम सब का धन्यवाद देते हैं, जो हमारे बिजनिस पार्टनर हैं, जितनी यलोएस लाइन आप इस्पांसर सिख हैं, सब को हम धन्यवाद देते हैं, कि सुन भी रहा होंगे, और कह भी रहा होंगे, जो को बोल नहीं पा रहा है, लेकिन मुझको सब हमारे जो प्यांसी में जितने भी लीडर हैं, जिनको मैंने सुना है, और देखा है, सब से हमको बहुत मोटिवेशन मिलता है, और हर बेक को द सिखा है, और पांडे जी का क्या कहना है, हम क्या पुरी दुनिया उनको सिंते हैं, तो इसलिए जो है, हम जो है, अर्जुन सिंग और पांडे जी का धन्यवाद देंगे, और क्या कहेंगे, और सब से ज़ए हम सब से जादा दो लोगों से और मोटिवेट होते हैं, जो हमार जो इस्टार गोर्ड लाइन है जो हमारे साथ रसिया गए थे तो दिन की मीटिंग थी श्री नगर के रहने वाले हैं और इन लोगों के अंदर इतनी आग है कि अगर यह जो मैंने डीडरों के दाब बहुत अच्छे कहुंगा ज्यादा में उसे मिला भी नहीं हो जितने बहु जीट लेती है जिसे हमारे अर्जुन सिंग्जी है हमारे पालवस्नायक शाब है मनोच जाबाजी है और सेख अबुजय साहब है और कादरी साहब है इनसे मैं बहुत सोता हूं और मैं सोता हूं इनके बन जाओं और विकास गोयल साहब है जब मैंने के साथ थाइलेड गया तो हमको पते नहीं था कि हमारे अप्लाइन है और विकास गोयल भी है और इतने बड़े आदमी है तो इसलिए जो मैं जिसको जिसको देखता हूँ इतने लोगों से मिला हूँ तो हमें लगता है कि इन्हों की जिन्दगी आदमी देख ले तो I.S. I.P.S. बंदा फिल्कुल ब बताओं मैं जो मैंने अपने गुरूं से सीखा है कि दोस्तों कि बगैर गुरू के कुछ हो नहीं सकता है आप किस मामले में कितना परफेक्ट हो यह आप जो है दिमाग से निकाल दीजे और इतने दिन करके आप कहां पहुंचे हो अगर नहीं मानते हो गुरू की बात तो आ कि बगैर उपर वाले की करपा के गुरू नहीं मिलता है और अगर उपर वाले की करपा है तो गुरू मिला है और अगर गुरू मिला है तो आप उससे ग्यान ले लिजे हमारे बातों से मज़ गुरू का ग्यान ले लिजे क्योंकि बगैर गुरू के ग्यान के संसार में कल्य नहीं होता है मैं जब भी अपने गुरू के साथ में जाता हूं जब भी जाता हूं जब भी हम अपने गुरू के बात करते हैं महा गुरू से पांडे सर से जब भी कोई बताते हैं तो कहते हैं पहले अर्जुन जी से सीख लो और जब अर्जुन सर से बात कहते हैं तो कहते हैं पांडे इससी कितनी गजब की कमश्टी है दोनों लीडरों में और वही देख को सी कमश्टी से मैं मौटिमेट हो जाता हूं कि यह दो दो लोग साथ में और मांकियम डारेक्टर साब को पाल वसनाक साब को अबुज सेख साब को और कादी साब को सुनते हैं इनको मैं हमेशा सुनता हूं इनकी जहां मीटिंग होती है लेकिन मुझको पता इनके जैसे जल्दी बनने के लिए हमें बहुत पर इच्छा देनी पड़ेंगी वह चाक करना बहुत कितावें पढ़नी पढ़ें क्योंकि अंसे ज्यादा किताब पढ़ने लेकिन उनसे ज्यादा वीडियो सुन नहीं पाते हैं लेकिन हम पूरी कोशिश करेंगे कि ज्यादा किताबें पढ़ने की कोशिश करेंगे अब हमारे गुरु नहीं बताया उनने दस इस्टैप बताया थी सफलता कि अगर आप लोग तरना चाहो तो लोग कर लो लेकिन हैंडेट कि अगर इन चीजों को आपने दिखिया नहीं आप सुनी लिए हैंडेट पर्सेंट अगर इन दस इस दामतों को पालम करोगे तो धर्टी में कोई बती ऐसा पैदा नहीं हुआ है जो आपके सपनों को तोड़े और आपके सपनों को पूरा करने के लिए जो है मना करें आप के सपने आर्ट अप्मेटिक पूरे हो जाएंगे